जय माता दी, नमस्कार। आप सभी का मेरे चैनल में हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। आइए सुनते हैं महाभागवत देवी पुराण का तेईसवां अध्याय। इस अध्याय में भगवती का काली रूप में भगवान शंकर को दर्शन देना और भगवान शंकर द्वारा काली के चरण कमलों को हृदय में धारण कर उनका ध्यान करना तथा सहस्त्र नाम द्वारा देवी की स्तुति बताई गई है। श्री महादेव जी बोले, नारद भगवान शंकर के तृतीय नेत्र से निकली हुई अग्नि पुनः कभी भी उनके पास जा नहीं सकी। मुने वह अग्नि बड़वा के रूप में होकर संपूर्ण पृथ्वी को जलाने लगी। तब ब्रह्मा जी ने आकर उस बरवा रूपी पीनी अग्नि को लेकर समुद्र से प्रार्थना करके उसे जल में स्थापित कर दिया। कामदेव के सुख से मोहित होकर सभी देवता भी अपने अपने स्थान को चले गए। उस निर्जन कानन में जगत माखा सम्मुखी पार्वती ने कामदेव की पत्नी रति को आश्वासन दिया कि तुम्हारे स्वामी पुनः जीवित हो जाएंगे। तदंतर उन्होंने भगवान महादेव से कहा। श्री महादेव जी बोले, देव मुझे आदिशक्ति प्रकृति को पत्नी के रूप में पाने के लिए आपके बहुत ही दिनों तक कठिन तपस्या की है, फिर आपने कामदेव को क्यों नष्ट कर दिया? काम के नष्ट हो जाने पर आपको पत्नी के क्या प्रयोजन है? काम का नाश करना तो योगियों का धर्म है। श्री महादेव जी बोले, पार्वती की इस प्रकार की वाणी को सुनकर भगवान शंकर उस समय चकित हो गए और उन्होंने ध्यान करके हिमालय पुत्री को आधा प्रकृति के रूप में जाना। तब हर्ष से प्रफुल्लित होते हुए उन्होंने आंख बंद कर ली और फिर सर्वलोक सुंदरी पार्वती को देखकर बोले, अपनी लीला से अवतीर्ण आपको मैं पूर्ण प्रकृति के रूप में जानता हूँ। आपको ही प्राप्त करने के लिए इस निर्जन कानन में बहुत दिनों तक तपस्यारत हूँ। आज मैं कृत्य कृत्य हूँ जो आप साक्षात परमात्मा को सुंदर अंगों वाली अपनी प्रिय सती के सम्मान अपने सामने देख रहा हूँ। श्री देवी जी बोली, आपके सुंदर प्रेम भाव से संतुष्ट हुई मैं गिरिराज हिमवान के घर में लेकर पुनः आपको पति रूप में प्राप्त करने के लिए आपके समीप आई हूँ। जो जिस प्रकार के भक्ति पूर्वक मेरी प्रार्थना करता है, मैं उसी भाव से उसके मनोरथ पूर्ण करती हूँ। संभव में वही सती हूँ जो दक्ष के महायज्ञ में आपको छोड़कर चली गई थी। मैं काली, भीमा और त्रिलोक्य मोहिनी हूँ। शिव जी बोले, यदि आप ही मेरी प्राण प्रिय सुलोचन सती है तो जिस प्रकार दक्ष प्रजापति के महायज्ञ को नाश करने के लिए महामेघ के समान कांतिमयी भयंकर रूपनी दिगंबरा काली के रूप में प्रकट हुई थी, अपने उसी स्वरूप को हमें दिखाइए। श्री महादेव जी बोले, मुनि श्रेष्ठ भगवान शंभु ऐसा कहने पर वे गिरिराज पुत्री पूर्व की भांति चिकने काजल के समान कांति वाली साक्षात काली रूप से प्रकट हो गई। वे दिगंबरा थी। उनके शरीर से रक्त टपक रहा था और उनकी भयानक आंखें फैली हुई थी। उनके वक्ष स्थल पर पुष्ट उन्नत उरोज शोभा पा रहे थे। पैरों पर लटके हुए लंबे केशपाल से उनका स्वरूप भयानक प्रतीत होता था। लपलपाती हुई जीभ और चमकते दांत तथा नखों से उसी प्रकार सुशोभित थी जैसे कि आकाश मंडल में अनेक चंद्रमाओं के उदय होने से मेघमाला सुशोभित हो। घुटनों तक लटकती हुई अत्यंत विशाल चंचल मुंडमाला से उसी प्रकार सुशोभित हो रही थी मानो महामेघों की घनघोर घटा छाई हुई है और चार लंबी भुजाओं से ज्योतिर्मयी सुशोभित हो रही है और नाना वर्णों से रत्नों से जटित मुकुट को धारण करने में उनका समस्त शोभामयान था। महामुनि रो, रोमांचित शरीर वाले प्रसन्नात्मक भगवान शंकर ने उन्हें देखकर भक्तिपूर्वक गदगद वाणी में से ऐसा कहा, बहुत दिनों तक आपसे अलग रहने के कारण यह मेरा हृदय विरह से दग्ध हो गया। आप महेश्वरी मेरे हृदय में रहने वाली अंतर्मयनी शक्ति है। आपके चरण कमलों को मैं अपने हृदय में धारण कर रहा था। उनकी आराधना करके आपको विरह से संतप्त हृदय को पुनः शीतल करूंगा। परम योग में स्थित भगवान शिव ऐसा कहकर भूमि पर लेट गए और उनके चरण कमल को हृदय पर धारण कर लिए। ध्यान के आनंद में मग्न शिव चेष्टा शून्य होकर स्वरूप में स्थित हो गई और परम आदरपूर्वक घूर्णित नेत्रों से उन्हें देखने लगे। पुनः भगवान शंकर को अपने एक अंश में पंच रूप में सामने स्थित होकर हाथ जोड़कर सहस्त्र नाम द्वारा परमेश्वरी काली की स्तुति करने लगे। श्री महादेव जी बोले, मुनि श्रेष्ठ, इस प्रकार का सहस्त्र नाम से स्तुति करने पर गिरिराज पुत्री पार्वती ने शंकर जी से यह बात कही। श्री देवी जी बोली, मैं आपके लिए गिरिराज के पुत्री भाव को प्राप्त हुई। आप मेरे प्राण के समान पति हैं तथा मैं आपकी अनन्य अर्धांगिनी हूँ। आपने मेरे लिए दीर्घ काल तक कठिन तपस्या की है और मैं तपस्या के द्वारा आधारित होकर पुनः आपको पति रूप में प्राप्त करूंगी। श्री महादेव जी बोले, आप श्रेष्ठम आराध्य सभी की माता तथा प्राकृतिक है। इस जगत में आपके लिए कोई भी आराध्य नहीं है। इस प्रकार अपने कृपया पर्वतवा आदि गुणों से मेरे ऊपर अनुग्रह करे। शिवे, मैं इसी वर के लिए आपसे प्रार्थना करता हूँ। जहाँ जहाँ आपका यह सुंदर काली रूप स्थापित हो, वहाँ मेरे हृदय पर भी कल्याणकारी उस रूप की स्थापना हो। और जगदम्बिके, आप इस संसार में सौ वाहना महाकाली के नाम से विख्यात होगी। आप मुझ पर प्रसन्न होइए। श्री महादेव जी बोले, शंकर के द्वारा इस प्रकार कहने पर प्रलयकालीन मेघ समान कांतिमान भगवती काली ऐसा ही हो। इस प्रकार कहकर पुनः गौरी के रूप में पूर्णतः परिणत हो गई। जो व्यक्ति भगवान श्री शंकर के द्वारा कहे गए देवी के इस सहस्त्र नाम स्रोत का भक्ति पूर्वक पाठ करता है, वह देवी के सारूपय मोक्ष को प्राप्त करता है। जो व्यक्ति गंध, पुष्प और दीप से महेश्वरी की आराधना का यह स्रोत पढ़ता है, वह परम पद को प्राप्त होता है। जो व्यक्ति अन्य भाव से इस स्रोत के द्वारा देवी की प्रतिदिन स्तुति करता है, इस प्रकार की सिद्धियां प्राप्त हो जाती है। राजा उसके वशीभूत हो जाते हैं, सभी शत्रु नष्ट हो जाते हैं और सिंह, बाघ आदि सभी हिंसक प्राणी तथा चोर आदि उसको देखने मात्र से दूर ही भाग जाते हैं। वह अनुल्लंघनीय आज्ञा वाला चित्र हो जाता है तथा सर्वत्र महा महान कल्याणकों का प्राप्त करना है। अंत में दुर्गा जी की स्मृति को प्राप्त कर स्वयं देवी का अंश हो जाता है। इस प्रकार श्री महाभागवत पुराण के अंतर्गत श्री महादेव नारद संवाद में शिव वक्त निर्गत ललिता सहस्त्र नामक अध्याय तेईस पूर्ण हुआ। तो भक्तगण, ये थी महाभागवत देवी पुराण के तेईसवा अध्याय की प्रस्तुति। आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कथा सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार, जय माता दी।